Hi guys, welcome to Step Up Lives. ये वीडियो आपको बताएगा कि आप ऑफलाइन और ऑनलाइन किस तरीके से अपना यूनिवर्सल ट्रैवल पास पा सकते हैं मुंबई लोकल में ट्रैवल करने के लिए। Recent announcement from Maharashtra government ने बताया है कि आप 15 अगस्त से ट्रैवल कर सकते हैं विद सर्टन कंडीशंस। तो जो कंडीशंस क्या हैं वो आपको थोड़े से हम बता देते हैं। अगर आप फुली वैक्सीनेटेड हैं और 15 दिन हो चुके हैं तो आप मुंबई लोकल में यूनिवर्सल ट्रैवल पास के द्वारा ट्रैवल कर सकते हैं। दो मेथड्स हैं, offline as well as online, जिससे आप इस यूनिवर्सल ट्रैवल पास को पा सकेंगे। दोनों का Step-by-step process हम कंप्लीटली इस वीडियो में बताएंगे। एंड तक बने रहिएगा, दोस्तों के साथ शेयर करिएगा, ये काफ़ी हेल्पफुल हो सकता है लोगों के लिए जिन्हें इस यूनिवर्सल ट्रैवल पास को रजिस्टर करना है। सो फटाफट लाइक कर दीजिएगा वीडियो को और शेयर ज़रूर करिएगा। सबसे पहले मैं आपको ट्विटर का थ्रेड दिखा रहा हूँ ऑफलाइन मेथड के लिए, जहाँ पर बीएमसी ने अनाउंस किया है कि 11 अगस्त से सुबह 7 बजे से there will be travel pass centres जो रेलवे स्टेशन के बाहर होंगे। आपको क्या करना है, आपको अपना हार्ड कॉपी वैक्सीनेशन का फाइनल सर्टिफिकेट ले जाना है और एक फ़ोटो आईडी साथ में ले जाना है, और इसको दिखाकर आपका जो यूनिवर्सल ट्रैवल पास है वो आपको ऑफलाइन मोड में इशू कर दिया जाएगा। जो भी चीज़ें हैं, सारे रूल्स रेगुलेशंस इस एरिया में बताए गए हैं। कुछ अराउंड 53 और 109 कुछ स्टेशंस हैं जहां पर ये हो सकता है। सो डेफिनेटली अगर आपके कोई दोस्त है जिनके पास ऑनलाइन मेथड नहीं है तो ऑफलाइन मेथड का इस्तेमाल कर सकते हैं। फटाफट जाते हैं अपने ऑनलाइन मेथड पर। यहाँ पर एक Step-by-step guide दिया हुआ है जहाँ से आप एक डाउनलोड कर पाएंगे अपना QR code और यूनिवर्सल ट्रैवल पास पा सकेंगे। सबसे पहले आपको जाना होगा लिंक जो मैं डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ, महाराष्ट्र गवर्नमेंट का डिजास्टर मैनेजमेंट का लिंक है, जिसको आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो आप इस पेज पर पहुंच जाएंगे। यहाँ पर दो ऑप्शंस आपको नज़र आ रहे हैं यूनिवर्सल ट्रैवल पास के लिए कि भाई आप अगर एस्टेब्लिशमेंट है तो यहाँ आपको क्लिक करना है, और अगर आप एस्टेब्लिशमेंट लॉगिन है तो यहाँ है। Travel pass for establishment staff के लिए यहाँ है, travel for pass for double vaccinated लोगों के लिए यहाँ है। तो यहाँ पर आप फटाफट इसको क्लिक कर सकते हैं और देखिए 5 बजे 11 अगस्त को ये लॉन्च होने वाला है और इस तरीके का इसका इंटरफेस होगा। मैं आपको फटाफट इंटरफेस दिखा देता हूँ। यहाँ पर इन्होंने इंटरफेस भी दिखाया हुआ है इस पेज में कि आपका यूनिवर्सल ट्रैवल पास इस तरीके का दिखेगा। क्विकली जब आप उसको क्लिक करेंगे तो आपके पास कुछ ऑप्शन आ जाएंगे मोबाइल नंबर रजिस्टर करने के, और वहाँ पर आपको डालना होगा ट्रैवल पास रिलेटेड सारा इन्फॉर्मेशन। तो ये जो ट्रैवल पास इन्फॉर्मेशन है वो आप देख सकते हैं अपने स्क्रीन पर। इसको भरकर फोटो डालकर और कंफर्म करके आप जो है इसको डाउनलोड कर सकते हैं। साथ में अपना इंफॉर्मेशन रिगार्डिंग फ़ोटो भी डाल सकते हैं इसमें। देखो ये एक हेल्पफुल मेथड हो जाएगा आपके लिए generating the universal travel pass. तो बहुत ही ज़्यादा सिंपल और आसान मेथड है ऑनलाइन वाला भी। यहाँ पर इंपॉर्टेंट यह है कि आप लोग जैसे ही आपका ये अपलोड हो जाता है, अप्रूव हो जाता है, तो आपको SMS भी आ जाएगा रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पे। तो आप इस लिंक को डेफिनेटली चेक करिए और इस सारी चीज़ों को आज शाम को 5 बजे जब हम ये वीडियो बना रहे हैं तब तक ये सेटअप रिलीज़ नहीं हुआ है, बट आप डेफिनेटली इसको जाके चेक करिए और डेफिनेटली जैसे शुरू होता है अपने लिए पास को जनरेट कर लीजिए।
दोनों ही चीज़ों का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, ऑफलाइन ऑनलाइन मेथड्स का। तो आप चेक करिए, रीड करिए, दोस्तों के साथ शेयर करिए और travel safe with mask. Thank you so much and bye bye.